इसकार आईबेन 24 पर आपका स्वागत है मैं आपके साथ मोहित गोयत और तस्वीरों में जो आप देख रहे हैं इस यूवक को चोट लगी है इसको चोट लगी है और ये अप्लीकेशन देने के लिए अप्लीकेशन दिये है अब हुआ क्या था पूरा माजरा वह हम इसी से पूछते हैं इसका क्या नाम है और इस अप्लीकेशन को एक बार आप द्यान से देख लिए बाकि सारी जो गटना है वह इसी से पूछेंगे इसके साथ वह क्या कब हुआ और कैसे वा रव एस प्यों दिन और उसके बाद में पुलिस कारवाई कोई नहीं हो रही जी वह दबाओ दे मैं जी चाड़ी से जार ले ले लिए पचास जार ले लिए आप पचास जार ले लिए ऐसे शिकायत करता हैं वह आरोप लगा रहे हैं आपका नाम क्या है दिपक नाम है अब फाग वाड़े दिने से क्या हुआ गयूना आपको चोट मारनी पड़ी कुछ लड़ाई जगडा गाले गलोच या कुछ क्या हुआ कुछ नहीं हो या जी मैं अपने रोड पर वीडी सिगरेट पीन लाग रहा था जी चार जने आये बाइक पर लट्थम लट्था आद एक बार पैर पे भी चोट लगी हुई है आथ ये टूटा हुआ है ये आथ एक आथ है ये टूटा हुआ है शिर में जो आप देख सकते हो शिर में भी चार पांस ट्राक के आये हुए हैं ऐसा बता रहे हैं ये आप देख सकते हैं तस्वीरों में आपको दिख रहा है और आप कमर में ये दिख रहे हैं सारा चोट आप देख सकते हैं किस तरह से मारा गया कितनी बुरी तरह से मारा गया है और पुलिस के उपर यह आरोप लगा रहे हैं कि पुलिस हमारी कोई कारवाई नहीं कर रही है कोई भी कारवाई इनकी पुलिस नहीं कर रही है आखिर में इनोंने पहले पुलिस चोकी में अपनी अप्लिकेशन देती लेकिन इनकी कोई कारवाई नहीं हुई तो अब ये SP Office में अप्लिकेशन देने के लिए पूचे इनके साथ एक और है इनके साथ उनसे भी जान लेते हैं क्या कुछ था क्या नाम अपना मेरा नम सुरेश हसर मैं यहां सिंकुरे रोड करेने वाड़ा हूं और यह बाई जैसे की घर से बार आया था पहले कोई कया सुनी नहीं ना किसी और की थी और यह चार-पांच बंदे आये जैसे कि हम दुकान पे मैं समान लेने के लिए जा रहा था आते ही है मैं इसको बोल के आपने चोकी में अपलिकेशन देदी चोकी वालों ने क्या गया आपको थोड़ी जी कारवाई हम कर देंगे तुमारी बरहाजा कुछ नहीं हुआ ऐसे रहे है उन्होंने वारे कारवाई करने के बजाए यह मारे पई दबाव बना दिया और जो जिनोंने चोट मारी थी उसकी मोशी बगरा लगती है वो घर के पास रहती है कर उन्होंने यह बनाय थाने में जाते हैं जी वो बोल देते हैं ना तो कोई F.I.R. नंबर है जी ना कुछ और है जी ओनलाइन कुछ भी नहीं दिखा रहा है जी अब यह बताव जी कहां जामा जी यहीं आया जी गोवार के लिए जी गरीब आद में और कि जाओं जी राजी नामा तब होगा सर ज हमने नहीं आ रहे बिलकुल में जी मेरे ठीक है अब हम थोड़ी ना उनके घर जागे बाते करेंगे हमारे उपर उल्टा रोप लगा दें हमारे गर पर आगे थे मारने के लिए हमें तो जब आपको राजी नामा करना तो पुलिस के पास किसली आ रहे हो जी नामा ने करना भी जिसका बड़ा भाई है जी इसकी ममी त्याडी करें जीशित की मिसी जब द्याडी मज़ूरी बचावें जी यह कल्कों कुछ तो आप देख सकते हैं तस्वीरों में कि किस तरह से इसको चोट मारी गई है और लगाता रही है पुलिस के उपर भी आरोप लगा रहे हैं और जिनों ने इसको चोट मारी है उनके उपर भी आरोप लगा रहे हैं कि वो सामने नहीं आरہ है और पुलिस इसे इनए के उपर दबाव बना रही है कि जुठा पर दरज करने का प्रयास किया जार है आप सबसे अपील है वीडियो को ज्यादा चेर करते हैं आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि चोट मारी ग यह कुछ político को देखिया कि देख्यश सकती है कि आपको दिख रहा है विलकुल कलियर दिख रहा है किस तरह से इसको चोट मारी गई है सिर में भी इसको टाक्या हुएं आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं इस तरह से माँ रहा गया है और इसका आरॉप ये है कि पुलिस भी कोई कारवाई नहींकर रही हैं भी कोई कारवाई नहीं करें प्रशासन वाले इसकी कोई गल्ती दिन नहीं अब क्या है जी उनके पास है उनका जुगाड़ा पैसोगा इसका पैसे खाड़े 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 जुगाड़े नहीं है जी मारा है नहीं है जी आप देख सकते हैं 18-19 तारीकि इन्हों ने अप्लिकेशन दी थी लेकिन आज तक इनकी कोई भी कारवाई नहीं ने पता है इनको लट मारे गए लोग इराड से इनके उपर जान लेवा हमला हुआ जैसा कि इन्होंने अप्लिकेशन में भी लिखा है चार-पांच लोग जान से मारने की तलवार का भी आरोप लगा रही तलवार ते चार-पांच आदमी जान से मारने की नियत से इनके उपर हमला किया था आप सबसे अपील है वीडियो को ज़्यादा से ज़्या सबसे पहले पहुंचे आप तक